हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं Nurses Hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज से अपन नर्सेज की ऑनलाइन जो रेगुलर क्लासेज है वो अपडेट करते रहेंगे। तो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपके दोस्तों को भी रिकमेंड कर दें और रेगुलरली जो भी वीडियो अपलोड होता है तो उसको रेगुलर देखते रहें, जिससे कि आपको बाद में बर्डन नहीं होगा। तो आज अपन बात करेंगे introduction of fundamental. तो फंडामेंटल का ये पहली क्लास है जिसके अंदर अपन इंट्रोडक्शन उसका कर रहे हैं, जिससे कि हर एग्जाम के अंदर एक या दो क्वेश्चन है वो आते हैं। तो बहुत ही एग्जाम को पॉइंट ऑफ व्यू को देखते हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले introduction. The word nurse original came from the Latin word. जो नर्स वर्ड है वो लैटिन वर्ड से लिया गया है और जिसका अर्थ होता है टू नरिश। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखा जाए तो इसके अंदर जो क्वेश्चन है वो एक यही बन जाता है कि जो नर्स वर्ड है वो किससे लिया गया है, तो वो आएगा लैटिन वर्ड से। नेक्स्ट है क्वेश्चन है फ्लोरेंस नाइटिंगेल। फ्लोरेंस नाइटिंगेल आप सभी जानते हैं इसके बारे में। फ्लोरेंस नाइटिंगेल है उसको लेडी विद the lamp के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर भी एक क्वेश्चन तैयार हो जाता है कि Florence Nightingale is also known as lady with the lamp. या फिर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि lady with the lamp is also known as Florence Nightingale. Next है फ्लोरेंस नाइटिंगेल है उसको फाउंडर ऑफ मॉडर्न नर्सिंग के नाम से भी जाना जाता है और वो एक इंडियन इंग्लिश सोशल रिफॉर्मर है जिसने कि नॉन प्रॉफिट रूप के अंदर क्रिमिनल वार के अंदर उसने सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाई थी। जो सोल्जर थे उनकी उसने मरहम पट्टी केयर किया की थी और इसने नॉन प्रॉफिट रूप से वहाँ पर सबसे पहले और नाइट टाइम पर भी एक लैंप की हेल्प लेके इसने यहाँ पर सोशल वर्क किया था। अब इसके अंदर आता है कि इसकी जो बोर्न है वो 12 मई 1820 को फ्लोरेंस सिटी के अंदर, जो कि इटली देश के अंदर पड़ता है। तो यहाँ पर भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है, बहुत बार एग्जाम के अंदर रिपीट हुआ है कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जो जन्म है वो कब हुआ था, तो 12 मई 1820 को। 12 मई को जन्म हुआ था और 13 अगस्त नेक्स्ट एक दिन है, लेकिन मंथ है यहाँ पर वो चेंज हो जाता है। 12 मई को जन्म हुआ और 13 अगस्त को उसकी डेथ हो गई थी और 1910 जो ईयर था उसके अंदर इसकी डेथ हुई थी। जो टोटल जो एज की अगर बात करें तो अप्रोक्स 90 ईयर है उसने यहाँ पर जन्म लिया। जन्म लेने के बाद 90 ईयर तक वो जिंदा रही थी। जिस सिटी के अंदर उसका जन्म हुआ था वो था फ्लोरेंस सिटी और जिस कंट्री के अंदर उसने जन्म लिया था वो था इटली। और 12 मई को अपन नर्सेज डे के नाम से भी अपन सेलिब्रेट करते हैं।
नेक्स्ट आ जाता है इमेज। अगर इमेज बेस्ड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट अगर बात करें एम्स के पर्पज से, तो यहाँ पर इमेज है वो फ्लोरेंस नाइटिंगेल का इमेज है। और यहाँ पर जो आप लैंप देख रहे हैं ये वही लैंप है जिस, जिस लैंप को फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने यूज लिया था क्रिमिनल वार के दौरान। और ये प्रेजेंट के अंदर अभी एक जो म्यूजियम है उसके अंदर रखा हुआ है। ये ओरिजिनल लैंप है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं how people knew know about her. लोग बाग इसको क्यों जानते हैं? क्योंकि इसने मार्च अट्ठारह सौ चौवन के अंदर क्रिमिनल वार के दौरान इसने अपना उस कैंप के अंदर भूमिका निभाई थी, नॉन प्रॉफिट रूप से वहाँ पर उसने केयर की थी, इसलिए लोग हैं इसको जानते हैं। नेक्स्ट आता है Florence Nightingale also known as founder of modern nursing. Founder of modern nursing important question है, एग्जाम के अंदर ये काफ़ी बार ये रिपीट हुआ है। Founder of modern nursing Florence Nightingale. First nursing school established at Saint Thomas Hospital London. जो फर्स्ट नर्सिंग स्कूल है वो किस नाम से? सेंट थॉमस हॉस्पिटल लंदन, 1860 के अंदर ये फर्स्ट नर्सिंग स्कूल बना था। नेक्स्ट आता है फर्स्ट नर्सिंग थ्योरी। जो पहली नर्सिंग थ्योरी है वो किसने दी थी? फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने। और एनवायरमेंटल थ्योरी है वो भी फ्लोरेंस नाइटिंगेल के द्वारा दी गई थी। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इंटरनेशनल नर्सेज डे है वो 12 मई को हर साल सभी बनाते हैं अपनी अपनी। अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो आपने स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर बनाया होगा, और अगर आप जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पर भी एक जो नर्सिंग कार्ड है वो सेपरेट 12 मई को इंटरनेशनल नर्सेज डे है वो सेलिब्रेट करता है। अगर अपन थीम की बात करें तो जो नर्सेज की जो थीम है वो आईसीएन के द्वारा बनाई जाती है और आईसीएन है वो ही इस थीम को चूज करता है। वैसे डब्ल्यू एच ओ अलग करता है, सभी की अलग-अलग जो थीम है वो होती है। तो अपन बात करते हैं अकॉर्डिंग टू आईसीएन 2019 के अंदर उसने जो थीम लॉन्च की थी वो a voice to lead health for all, बहुत इंपॉर्टेंट थी उस टाइम के ऊपर, ये एग्जाम के अंदर भी आई थी, 2020 की भी एग्जाम में आ चुकी है। Nurse a voice to lead nursing the world to health, और 2021 की बहुत ही इंपॉर्टेंट है अभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, a voice to lead a vision for future health care, ये नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट आता है sister Mary Bernarde first anaesthetic nurse. Sister Mary Bernarde है वो क्या है? फर्स्ट एनेस्थेटिक नर्स है। Mary Agnes Snively is the first trained nurse. Exam में आ जाए फर्स्ट ट्रेंड नर्स तो कौन सी आ जाएगी? मैरी एग्नी स्निवली। नेक्स्ट आता है Bellevue hospital school of nursing New York city in 1873, first nursing school in the world. First nursing school अगर पूछा जाए तो 1873 के अंदर न्यूयॉर्क सिटी के अंदर था बेल्यू हॉस्पिटल स्कूल है जो फर्स्ट नर्सिंग स्कूल है वर्ल्ड के अंदर। In India government general hospital Madras is the first nursing school. अगर इंडिया की बात करें तो गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल है मद्रास के अंदर, वो पहला नर्सिंग स्कूल है इंडिया के अंदर। नेक्स्ट आता है लिंडा एनी जडसन रिचार्ड, जो कि आप लिंडा रिचार्ड के नाम से ही जानते हैं और इसका जो पूरा नाम है ये लिंडा एनी जडसन रिचार्ज है। 1841 से 1930 is the first psychiatric nurse. First psychiatric nurse कौन है? लिंडा ए जे रिचार्ड। ऐसे भी आ सकता है या फिर L dot A dot J और रिचार्ड के नाम से भी आ सकता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, नाम आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट आता है 14 ह्यूमन बेसिक नीड, ये किसने दिया था? वर्जीनिया हेंडरसन के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट आता है unitary human being by Martha Rogers ने। नेक्स्ट है new human system model 1972 given by Betty Newmans. Next आता है self care deficit theory was given by Dorothea Orem. Important है, एग्जाम में आ चुका है और आगे भी इसके आने के चांसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेल्फ केयर थ्योरी है किसके द्वारा है? डोरोथिया ओरेम। नेक्स्ट आता है introduction to nursing and adaptation model by sister Callista Roy. Important है ये भी एग्जाम के। Introduction to nursing and adaptation model है वो किसके द्वारा दिया गया था? सिस्टर कलिस्टा रॉय के द्वारा। नेक्स्ट आता है मेरा meta paradigm of nursing include. Meta paradigm nursing के कौन कौन से हैं? Focus on articulation relationship among four major concept, person, environment, health और नर्सिंग। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो तैयार होता है और क्वेश्चन है ये आपके सामने, these all are the meta paradigm are except. तो यहाँ पर आपको चारों जो मेटा पैराडिगम है वो आपको दिखाई देंगे और इसमें पूछा है कि इनमें से एक कौन सा नहीं है, एक्सेप्ट नहीं है, ये एक्सेप्ट है, ये एक्सेप्ट है ये क्वेश्चन में। तो यहाँ पर आपको टाइम है वो यहाँ पर नहीं रहेगा और बाकी जो ये सारे हैं मेटा पैराडिगम होते हैं।
नेक्स्ट आता है T N A Y, T N A I train nurse association of India, establish in 1947। In 1942 A N M programme started. A N M programme है वो 1942 के अंदर स्टार्ट हो गया था और 1943 के अंदर जी एन एम, और ये आर ए के कॉलेज दिल्ली है, राजकुमारी अमृत कौर कॉलेज है दिल्ली के अंदर, जो सबसे पहली कॉलेज है जिसने जी एन एम प्रोग्राम है वो स्टार्ट किया था। और 1946 के अंदर वो भी आर ए के और सी एम सी वेलोर दो जगह पे स्टार्ट किया गया था B S C nursing programme है 1946 के अंदर। 1947 के अंदर I N C act है वो पास हुआ था। I N C act was established in 1949 के अंदर। I N C act है वो 1949 के अंदर एस्टैब्लिश हो गया था। और प्रेजेंट के अंदर अगर उसकी प्रेसिडेंट की बात करें तो वो आता है doctor T Dilip Kumar. Important है ये, एग्जाम के अंदर रिपीट हो चुका है दो तीन बार, एम्स ऋषिकेश, एम्स दिल्ली, यहाँ पर ये एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट आता है in 1959 MSc nursing was started in in R A K Delhi. MSc nursing है वो 1959 के अंदर आर ए के दिल्ली के अंदर स्टार्ट किया गया था। सभी प्रोग्राम है वो मैक्सिमम दिल्ली के अंदर इसलिए क्योंकि वहीं पर ही सारा मिनिस्ट्री है, वहीं पर ही वो उसके बारे में प्लान करते हैं, वहीं पर ही गवर्नमेंट जो कॉलेज है आर ए के उसके अंदर इम्प्लीमेंट कर देते हैं। 1963 पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग है वो स्टार्ट हुआ था, बहुत से कॉलेजों के अंदर इसको स्टार्ट किया गया था। In 1986 MPhil started in R A K. R A K के अंदर एमफिल प्रोग्राम है वो 1986 के अंदर स्टार्ट कर दिया गया था। In 1992 PhD started in R A K, क्योंकि आपने देखा होगा कि पीएचडी के जो बहुत कम आपको क्या मिलेंगे, बहुत कम पीएचडी करे हुए नर्सिंग फील्ड के अंदर अब मिलेंगे, क्योंकि 1992 के अंदर पीएचडी है वो स्टार्ट हुआ था और उसके बाद से बहुत ही कम रेशियो है कि जो पीएचडी कर पाते हैं, क्योंकि किसी को गाइडर नहीं मिल पाता है और किसी को इस चीज़ का गाइडेंस नहीं मिल पाता है। अब बात करते हैं रेगुलेटरी बॉडीज है वो नर्सिंग प्रोफेशन में कौन-कौन सी होती हैं। तो सबसे पहले अगर अपन बात करें रेगुलेटरी बॉडीज के अंदर तो आईसीएन जो होता है टॉप में आता है आईसीएन, आईसीएन के अंडर में आता है आईएनसी, ये हो गया इंटरनेशनल लेवल के ऊपर और ये हो गया इंडिया के लेवल के ऊपर। और आईएनसी के अंडर में आते हैं दो, एक आता है टीएनएआई और दूसरा होता है स्टेट नर्सिंग काउंसिल।
तो आईएनसी के अंडर में कौन सा होता है? स्टेट नर्सिंग काउंसिल। जो भी कोई रूल रेगुलेशन है वो आईएनसी बनाता है और एसएनसी है वो उसको फॉलो करता है। जो भी आपका स्टेट नर्सिंग काउंसिल है वो उसको क्या करेगा? फॉलो अप करेगा और आईएनसी है वो उसको तैयार करता है। टीएनएआई एक संस्था है जिसकी मेंबरशिप लेनी होती है और ये जो भी कोई नर्सेज की प्रॉब्लम होती है उनको सॉर्ट आउट करती है। इनका एक नर्सिंग का संगठन है, बट अभी 80-20 का जो मैटर है उसको देखते हुए इन्होंने कोई भी एक्शन नहीं लिया है। आज के टाइम पे जितनी भी ये संगठन है नाम के ही संगठन रहे हैं, बाकी कोई काम तो कोई करता नहीं है। टीएनएआई है वो 1908 टू 1909 के अंदर स्टार्ट हुआ था। कहीं पर आपको 1908 मिलेगा, कहीं पर आपको 99 मिलेगा। और अगर एग्जाम में आता है तो आपको 98, अगर दोनों ऑप्शन आते हैं तो आपको 98 को फॉलोअप करना है और अगर आपको एक मिलता है दोनों में से तो उसी को आपको फॉलोअप कर लेना है। हेडक्वार्टर की बात करें तो आपको हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर और इसका प्रेसिडेंट की बात करें तो डॉक्टर रॉय के जॉर्ज है, वो इसके प्रेजेंट के अंदर प्रेसिडेंट है टीएनएआई के। नेक्स्ट आता है INC, ICN international council of nurses है, वो एस्टेब्लिश एंड फाउंडेड इन 1899, 1899 के अंदर एस्टेब्लिश हुआ था और इसका हेडक्वार्टर है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। और प्रेसिडेंट की बात करें तो प्रेसिडेंट आता है इसमें एनएटी कैनेडी। नेक्स्ट आता है आईएनसी के बाद आता है स्टेट, आईसीएन के बाद आता है आईएनसी। आईएनसी जो कि इंडियन नर्सिंग काउंसिल, अभी जो अपन ने ऊपर जो डिस्कस किया था, आईएनसी का जो प्रेसिडेंट है वो डॉक्टर टी दिलीप कुमार, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना क्योंकि ये बार बार रिपीट होता रहता है। और आईएनसी एक्ट है वो पास हुआ था 1947 के अंदर और एस्टेब्लिश हुआ था 1949 के अंदर। तो अपना आज का जो टॉपिक है वो introduction of fundamental है, वो यहीं पर ही कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट आगे अपन बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के, के अंदर। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और आपका फीडबैक है क्योंकि पहली क्लास है तो आपका फीडबैक भी बहुत ज़रूरी है, तो फीडबैक भी आप कमेंट करके दे देना जिससे कि नेक्स्ट आप आगे अपन फर्दर कंटिन्यूअस करते रहेंगे। और डिजिटल जो अपन लाइव क्लासेस अपन करवाएं तो उसके अंदर क्या है कि टाइम कंज्यूम ज़्यादा होगा और कम टाइम के अंदर अपन ज़्यादा यहाँ पर आप कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं, इसलिए मैं इस जो पैटर्न को फॉलोअप कर रहा हूँ। अदरवाइज़ मैं ऑनलाइन क्लासेज भी करवा सकता हूँ, क्योंकि उसके अंदर क्या है कि आपका टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा। अगर इसी टॉपिक को अगर मैं ऑनलाइन क्लासेज में पढ़ा था तो उसके अंदर लगभग एक से डेढ़ घंटा इसमें आपका लगता और वही कंटेंट आपको 10 से 15 मिनट के बीच के अंदर आपको पूरा पूरा टॉपिक है वो आपको और पूरा कंटेंट है वो आपको मिल गया। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और रेगुलर जो क्लासेज होती हैं, रेगुलर जो डेली बेसिस पे डेली की डेली आप देखते रहें और उनके नोट्स अगर आप बनाना चाहें तो नोट्स भी बना सकते हैं, जिससे कि आपके पास बाद में बर्डन ना रहे। Thank you.